नमस्कार, यदि आप लोग bihar deled admission के लिए ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर दिए हैं तो आप सबको पता होना चाहिए कि bihar deled में एडमिशन के लिए कितना खर्च होता है, यानी कि गवर्नमेंट कॉलेज और Private College में टोटल मिलाकर के दो साल में कितने खर्च होते हैं पैसे, और इनमें आपसे का जो भी सिलेबस होता है वो सेमेस्टर वाइज होता है, तो कितने सेमेस्टर की पढ़ाई की जाती है और आप सभी के लिए कौन से बेस्ट होते हैं कॉलेज, यानी कि गवर्नमेंट कॉलेज बेस्ट होते हैं या फिर यहाँ पे Private College बेस्ट होते हैं, तो उसके बारे में कंप्लीट आज की इस वीडियो में जानेंगे। यदि आप लोग डीएलएड में एडमिशन लेने वाले हो दो हज़ार तेईस में, तो आप सबको ये वीडियो जरूर से जरूर देखनी चाहिए। और उससे पहले सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि डीएलएड से रिलेटेड हर एक अपडेट सबसे पहले यहाँ पे देखने को मिले। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, यदि आप UP Bihar DElEd entrance exam 2023 के प्रिपरेशन के लिए बेस्ट बुक की खोज में हैं तो आप चक्षु एस आर आर पब्लिकेशन का ये बुक ले सकते हैं। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि bihar DElEd entrance exam 2023 का जो भी एग्जाम पैटर्न और सिलेबस है उसमें चेंज किया गया है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए न्यू पैटर्न सिलेबस पर आधारित 3000 से अधिक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर और सभी विषयों को इसमें कवर किया गया है। और आपको बता दें कि इनका जो प्रैक्टिस सेट भी आता है जिसे पढ़कर आप अपनी तैयारी और भी मजबूत कर सकते हैं। तो इस बुक को आज ही खरीदें और अपनी तैयारी को मजबूत करें, और इनका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है वहां से आप सभी लोग इन्हें परचेज कर सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं डीएलएड में सिलेबस क्या होता है, उसके बाद मैं आप सबको बताऊंगा कि कौन से कॉलेज आप सभी के लिए बेस्ट होते हैं और गवर्नमेंट और प्राइवेट का कितना फ़ी होता है। सबसे पहले बता दूं कि आप सभी का जो भी डीएलएड में कोर्स होते हैं वो दो साल के होते हैं, यानी कि दो वर्ष इसमें पढ़ाई करनी होती है, जिसमें कि आप सभी को चार सेमेस्टर होते हैं। इनमें जो भी चार सेमेस्टर होते हैं वो इस प्रकार से होते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं सभी का यहाँ पे सिलेबस दिया गया है। तो यहाँ पे आप सभी लोग दो इसमें चार, चार, दो साल के होते हैं और इसमें चार सेमेस्टर होते हैं। और अब जानते हैं कि आप सभी के लिए जो भी गवर्नमेंट कॉलेज और Private College में कौन से बेस्ट होते हैं, कितना फ़ी लिया जाता है। बात करें यदि सरकारी कॉलेज की, यदि आप लोग गवर्नमेंट कॉलेज में डीएलएड में कोर्स करना चाहते हैं तो आप सभी को दस हज़ार दो सौ रुपये एक साल की फ़ीस देनी होती है। वहीं दो साल की बात करें तो दो साल में आप सभी को बीस हज़ार पाँच सौ रुपये फीस देनी होती है गवर्नमेंट कॉलेज में, जो कि आप सभी को टोटल मिलाकर के बीस हज़ार पाँच सौ है। और इसके अलावा जो भी आप लोग खर्च होते हैं वो अलग होते हैं, लेकिन ये कॉलेज की फ़ीस है जो कि बीस हज़ार पाँच सौ रुपये है। अब वहीं बात करें यहाँ पे Private College की, तो Private College का कितना फ़ी होता है डीएलएड कोर्स करने में, तो आप सबको बता दें कि एक साल का जो भी कोर्स का जो भी फ़ी होता है वो इकतालीस हज़ार रुपये ये Private College के होते हैं। वहीं दो साल के लिए बात करें तो इनमें आप सबको टोटल मिलाकर के बेरासी हज़ार रुपये इसमें लग जाते हैं डीएलएड करने में Private College से। तो आप सबको बता दें कि यदि आप लोग इसमें एंट्रेंस एग्जाम दे करके अच्छे मार्क्स लाते हो और आप सबको यहाँ पे फर्स्ट अलॉटमेंट लेटर में आप सबका जो भी एडमिशन हो जाता है तो आप सभी को गवर्नमेंट कॉलेज का मिलने का चांस बहुत अधिक होता है। तो गवर्नमेंट कॉलेज में यदि एडमिशन लेते हैं तो कम खर्चे में आप सभी लोग एडमिशन इनमें ले सकते हैं और अपना कोर्स कर सकते हैं। यदि प्राइवेट में लेते हैं तो कुल मिलाकर के आप सभी को वन लाख तक आप सभी को चला जाएगा खर्च टोटल मिलाकर के। अब यहाँ पे आप सबको बता दें कि कौन सा कॉलेज आप सभी के लिए बेस्ट है। तो सबसे पहले मैं आप सबको बता दूँ, यदि आप लोग यहाँ पे एडमिशन लेने वाले हो तो ज़रूर ज़रूर अपना कॉलेज जो भी सरकारी है उसी में एडमिशन लेने का यहाँ पे चांस करें, क्योंकि आप लोग का सरकारी कॉलेज में बहुत ही कम ही खर्च होते हैं और आप सभी का जो भी पढ़ाई भी उसमें होता है, जिससे कि आप सबको अपना भी यहाँ पे यहाँ पे पढ़ाई हो जाती है और आप सभी लोग अपने टैलेंट भी हो जाते हैं और अपना जो भी एग्ज़ाम है वो अच्छे से निकाल पाते हैं। तो सरकारी से ही आप सभी लोग ज़रूर ज़रूर करें, आप लोग का पैसे की भी बचत हो जाएगी। और इसमें एडमिशन ले, लेने के लिए आप सभी लोग इंट्रेंस एग्ज़ाम अच्छे मार्क्स से पास होना होगा और अच्छे मार्क्स से पास होने के बाद आप सभी को मेरिट लिस्ट में नाम आएगा, जिससे कि आप सभी को पहले बार में ही एडमिशन मिल जाएगा। तो ये आप सभी को खर्च होते हैं जो कि डीएलएड में कोर्स करने के लिए दो साल में खर्च हो जाते हैं। तो I hope कि मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आप सभी लोग भली भांति समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आगे भी इस तरह के नए वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कीजिएगा।